गुद्रत ने हमें बड़े पेड़ पोधों के रूप में बड़े बहत्रीन तोफे दिये हैं गीता में एक श्लोक आता है पंद्रवध्याय में पुष्ण नामी चे ओशिदी सर्वा सोम गुष्पारसात्मा काहा को यानि मैं चंद्रवा के प्रकाश में जड़ी बूटियों करता हूं कि एब पुष्ट करते हैं और मेरा जो कुछ वर्ष वर्षों का उसमें बहुत अच्छा में आपके साथ अनुभाव शेयर करना चाहूंगा वह है कि आघुरीया जल उसका सेवन हम करें और अचिदिया जल क्या होता वह आपको प्ताता हुम होता है पानी जो होता ढलते हैं जड़ी पुटी को सूखी को भी डालते है है तो जल उसके गुंड को ले ले लिता है जल मन असका गुणा आजाता है और कुछ में नहीं अढ़ा तो उसको बाल के लिए फिरी उसको काडा पॉलते है तो काडा गया ओसदी जल트를 कहें तो प्रकरती ने हमारे शरीर के रोग के नुसार इस्थिति के नुसार प्रकरती में कोई न कोई ओश्दी ऐसी है जो हमारे काम की है और क्या ओश्दी हमारे काम किया ये श्रंखला के रूप में मैं आप से निवेदन करूंगा तो इसको इसको श्रंखला को नाम दिया सबसे पहले आज बात लेंगे वो लेंगे मेथी के दानों के विशह में हैं तो मेथी के खुशबू है अभी इसका मेने डक्कन खोला और खुले में बैठा हो मैधान में यहां तक किसी खुश्बू गारी है क्या कुद्रत ने हसीन खुश्बू दिया इसके लिए अचार में पीने के बाद सोच जाने के बाद इसको मेथी को के दाने अपने पानी में भीगोए थे आके दानों को पानी हैं और फिर इसको पानी को सुव Mega एक सेंब होजाता हैकि कि ऐसे पानी को सुवे के समय सेबन कर सकते हैं और सेवन करने के बाद इसके अंदर फिर से पानी डालना होता है और पानी डालके फिर इसको आधा पोना एक दो भंटे के लिए रख देते हैं एक बार गया में इसके पूँरा नहीं निकलते हैं और फिर इसको पानी को फिर एक दो भंटे बाद पी लिए फिर एक बार टालते हैं तब जाके इसका पानी पूरी तरह से इसका जो में इसका यह विद्य को पक्राव करेंगे क्या आलाब देगा नमबर एक मदू में मदू में जो डाइमेटीजस पर राम बाण है बहुत अच्छा काम करती है और मदू में क्या होता है कि बोडी के ऑर्गन्स डामेज होते हैं पेरों में नियूरोपैट नियूरोजियुन डिस्टोर रहते हैं पैरों के इंदर किट्नी की बैड इफेक्ट आता है डाइजेटर सिस्टम पर पैड इफेक्ट आता है आँको पर आजाता है तो इसके मेथी के लेने से क्या होता है कि की बहुत नाशक है जोड़ों के दर्ध में भी मेथी बड़ी उट्तम है शरीर को पुष्टि बदान करती है और शक्तत्व की पूरती है और जब दो मेधी का प्रयोग दानिक रूप से करने से हमारे वुआईए विब हमारे जोडम के डर्द के रोब हमारे कमझोरी ने और बल वर्धक है अपने हैं कि दूर होती है और हम स्वस्त होते है तो मेधी का प्रयोग करें और जो पानी है मेथी के गर्मी को जल शांत कर देता है और मेथी के गुण को बढ़ा देता है जो में जड़ी भुणी कहते हैं अगुली जड़ी जल कर दूंगा जवाइन का जड़ो कि का काम करता है ताल चीनी तो अगया काम करता है और बहुत सारे ओशिदिये जल हम तियार कर सकते हैं सुभे जिनको हम शोच से निवरत होने के बाद आधा कप या एक कप या एक गिलास की महत्रा में आप ले सकते हैं और वो जो ओशिदिये जो हमारे लिए भगवान ने बनाई है जो भगवान ने अशिदि हमारे लिए बनाई है उस अशिदि से हमें लाब मिलेगा आईरवेदी के लाब मिलेगा आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें सब्सक्रेब करें बहुत बहुत दन्यवाद